नमस्कार, आप देख रहे हैं News Aapka. छत्तीसगढ़ में लगातार नक्सलियों का सफाया किया जा रहा है। एक बार फिर से सात नक्सलियों को सुरक्षा बलों ने ढेर कर दिया है। छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित इलाका नारायणपुर जिले में शुक्रवार को हुए मुठभेड़ में सात नक्सलियों को सुरक्षा बलों ने ढेर कर दिया है। मारे गए नक्सलियों में एक DVCM कैडर का कंपनी कमांडर भी शामिल है, जिस पर 8 लाख रुपए का इनाम घोषित था। मौत के आंकड़े और भी बढ़ सकते हैं, ऐसा बताया जा रहा है। अधिकारियों ने बताया कि मुठभेड़ में तीन सुरक्षा बल के जवान भी घायल हुए हैं। पुलिस को सूचना मिली थी कि पूर्व बस्तर डिवीजन इलाके में मुंगेड़ी गोबेल गांव के जंगल में भारी संख्या में नक्सली मौजूद हैं। मुखबिर की इस सूचना के बाद दंतेवाड़ा, नारायणपुर, जगदलपुर और कोंडागांव जिले में DRG और ITBP की टीम को मौके के लिए जो है 6 तारीख को ही रवाना कर दिया गया था। चारों तरफ से जवान दिन रात पैदल चलकर इलाकों की घेराबंदी करने में जुट गए थे। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक नारायणपुर, दंतेवाड़ा और कोंडागांव जिले की सीमा पर सुरक्षा बलों ने मुठभेड़ में जो है वो सात नक्सलियों को अब तक जो है मार गिराया गया है। और बताया जा रहा है कि बृहस्पतिवार रात सुरक्षा बलों द्वारा जो है नक्सल विरोधी अभियान चलाकर, जिसमें नारायणपुर, दंतेवाड़ा और कोंडागांव जिले के जो बॉर्डर इलाके हैं उसमें स्थित मुंगेड़ी और गोबेल क्षेत्र में उनको भेजा गया था। अधिकारियों ने बताया कि सुरक्षा बल के जवान जब शुक्रवार को गोबेल क्षेत्र में पहुंचे तब नक्सलियों ने गोलीबारी शुरू कर दी, जिसके बाद सुरक्षा बलों ने भी जवाबी कार्रवाई करते हुए ताबड़तोड़ फायरिंग करना शुरू कर दिया और रुक रुक कर दिन भर जो है गोलीबारी होती रही। अधिकारियों के मुताबिक इस मुठभेड़ में सुरक्षा बलों ने अभी तक सात नक्सलियों को जो है वो शव को जंगलों से बरामद कर लिया है। भारी मात्रा में जो है हथियार भी मिले हैं, ऐसा कहा जा रहा है। और साथ ही बड़ी संख्या में नक्सलियों के घायल होने की भी संभावना जताई जा रही है। अधिकारियों ने बताया कि मुठभेड़ में नारायणपुर DRG के तीन जवान भी घायल हुए हैं और घायल जवानों की स्थिति अभी सामान्य है और खतरे से वे अभी बाहर हैं। अधिकारियों ने बताया कि इस जॉइंट ऑपरेशन में नारायणपुर, कोंडागांव, दंतेवाड़ा, जगदलपुर के DRG और ITBP पुलिस जो है 45वीं वाहिनी का बल जो है वो शामिल था। उन्होंने बताया कि क्षेत्र में अभी भी सर्च ऑपरेशन जारी है और इस मुठभेड़ के साथ ही इस वर्ष अब तक राज्य में सुरक्षा बलों के द्वारा अलग-अलग मुठभेड़ों में 125 नक्सलियों को मारा जा चुका है। पुलिस के मुताबिक 23 मई को नारायणपुर बीजापुर जो बॉर्डर क्षेत्र है, जहां पर जंगल में सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में सात नक्सली मारे गए थे, जबकि 10 मई को बीजापुर जिले में नक्सली जो है 12 की संख्या में मारे गए थे। पुलिस ने बताया कि 30 अप्रैल को नारायणपुर और कांकेर जिले के बॉर्डर क्षेत्र के में जंगल में जो मुठभेड़ हुई थी उसमें तीन महिला समेत 10 नक्सली मारे गए थे और 16 अप्रैल को भी कांकेर जिले में हुए मुठभेड़ में 29 नक्सली एक साथ मारे गए थे। यानी कि देख सकते हैं किस तरीके से सुरक्षा बलों के द्वारा लगातार मुठभेड़ कर नक्सलियों को जंगलों में ही ढेर कर दिया जा रहा है। एक तरफ सरकारें उनसे बातचीत करने के लिए भी सामने आने को कह रहे हैं और दूसरी तरफ इस तरह से मुठभेड़ भी लगातार जारी है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने कहा कि नारायणपुर, दंतेवाड़ा और कोंडागांव जिले के सीमावर्ती क्षेत्र गांव जो है मुंगेड़ी, गोबेल में नक्सलियों के खिलाफ सुरक्षा बलों चलाए गए अंतर जिला संयुक्त ऑपरेशन में सात नक्सलियों के मारे जाने की खबर आ रही है। जवानों को मिली यह कामयाबी सराहनीय है, उनके अदम्य साहस को नमन करता हूं। नक्सलवाद के खात्मे के लिए शुरू हुई हमारी लड़ाई अब अपने अंजाम तक पहुंचने कर ही जो है वो दम लेगी। इसके लिए हमारी सरकार कृत संकल्पित है, ऐसा वहां के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय का कहना है। यानी कि लगातार छत्तीसगढ़ में सरकार के द्वारा भी जो है नक्सलियों के खात्मे के लिए लगातार तेज ऑपरेशन चलाए जा रहे हैं। और अगर हम झारखंड की बात करें तो झारखंड में भी कुछ दिन पूर्व में एक नक्सलियों के साथ मुठभेड़ हुई थी, जिसमें एक नक्सली को मारा गया था। यानी कि हम ये उम्मीद ये भी कर सकते हैं कि झारखंड में भी इस तरह के मुठभेड़ आने वाले समय में हो सकते हैं, क्योंकि झारखंड के अगर हम बात करें तो अब जो है मात्र कुछ चंद ज़िले ही बच गए हैं जो नक्सलियों के प्रभाव क्षेत्र में है। मात्र पाँच जिलों का जो है ऐसा बताया जा रहा है जिसमें जो है नक्सली अभी भी सक्रिय हैं, जिसमें से गुमला, लोहरदगा, गिरिडीह, पश्चिम सिंहभूम का इलाका शामिल है। अब देखने वाली बात होगी कि झारखंड से कब नक्सलियों का सफाया किया जाएगा, लेकिन छत्तीसगढ़ में तो केंद्र सरकार के द्वारा दिए हुए बयान और राज्य सरकार के द्वारा की जा रही एक तरह से अभियान में काफ़ी ज़्यादा नक्सलियों का खात्मा किया जा रहा है। आपने देखा होगा दो दिन पहले एक प्रेस नोट भी नक्सलियों के द्वारा जारी कर दिया गया था, जिसमें बड़ा जो है एक तरह से सरकार पर, सुरक्षा बलों पर बड़े आरोप लगाए गए थे कि सरकार ये नक्सली अभियान इसलिए चला रही है ताकि जंगल जगह पर उनका जो है सरकार का कब्जा हो सके। मगर सरकार का ये कहना है कि हम जो है नक्सलियों का सफाया इसलिए करना चाहते हैं क्योंकि ये विकास के लिए बाधक और विकास के लिए जो है रोड़ा पैदा कर रहे हैं। मगर इस जंग और इस लड़ाई में आपने देखा होगा कितने मासूमों की, कितने निर्दोष लोगों की भी जान चली गई है। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। जुड़े रहे हमारे साथ इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए News Aapka. धन्यवाद।